राश्टी बहुत मसवा किस तरह से काम कर रही है राश्टी बहुत मसवा का प्रतम उद्दिश है कि मैं नहीं दम है इसमें प्रतम नमस्कार आप देख रहे हैं अगरा की पावन धर्दी पर जहां पर के विशाल कारेकरम का आयोजन क्या गया है आप जिस तरह से देख सकते हैं कि जो राश्टी बहुत महासब है आज उसकी तरफ से कारेकरम का आयोजन है और मेरे साथ में बादल सिंग बहुत है उनी से चाहना चाहूंगी सर इस कारेकरम की रूप रेखा क्या है यह बाबा साब के जो अठारा मार्च उन्री सुचपण को एतियासे के संदेश भूमी से संदेश बाबा साब ने दिया था उसी के इस मिर्थी में जो सामाजक कारी करने बाली अगली पिड़ी है उस पिड़ी को हम बाबा साब के जो संदेश है संदेश भूमी से देना चाहते हैं क्योंकि बर्तमान समय की जो पिड़ी है भै पिड़ी बाबा साब के संदेशों को बूलती जा रही है इसलिए बार बार हमारे जो कारीकरम के उदेश रहते ह वो ये भी रहते हैं कि कहीं हम बूलना जाएं आप देख रहे हैं रेली में नो नहाल छोटे बच्चों से लेकर यूत तक इस कारिकर में समलित हुए हैं और बावा सापके संदेश भूमी से बावा सापके जो संदेश थे योवाओं को मजदूरों को खेती हर किसानों को भू 羅हरा जो प्राचीन समय से घौसपल बुद्धा को संजो के रखते हैं और और च्करते हैं और समाज में पहुंचाते हैं और हम संदेश को पूरे विस्में भारत की लोगों के साथ सेर करना चाहते हैं ऑधार सिंह हुए है जो आप पंक्ति में जलूस में देख रहा हैं राश्ट्रवार सबके अलग-अलग बैनर है अपने रीजनल से लेंगवेज में सबके अलग-अलग बैनर है इससे अडेंटिफाइ होता है कि पिरते के राजिका यह एक बैनर के लेकिन हम देख रहें कि जो नाज्टिय बहुत महासवाय उन्होंने नीला कलर चुड़ा है तो इसके पीछे बेसिक कारण बहुजन समाज बहुत बिसाल है जो बिसालता का सवरूप आकास है आकास का रंग नीला है बहुजन समाज भी उसे नीले रंग के साथ एक ड्रेस कोड से भारत में चलाना चाहती है अलग अलग प्रकार की ड्रेस कोड में इस कार को किया जाता है इस प्रकार से जो धम सेवक संग का एक नया कौशेप्ट लाया गया है जो धम में माने की अच्छा मार गया है अच्छे मार की सेवा के लिए हम सातियों को एक ड्रेस कोड में लेक रचन गया है जी जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे एंड़ी नीज चैनल से एंकर नीलम बोजी के साथ राश्टी बहुत मसवा के विसालतम समू को जो विसालतम समू या संदेश सुनने के लिए आया है इस अंदेश राश्टी बहुत मसवा के संस्तावक्स मानि धर्मपरकास कारवा को आंगे ले जाने के लिए जो कारवा बाबा साब ने दुखी मन से कहा तक मैं दुखी हूं पड़े लेके समाज से मैं खास करके दुखी हूं तो उस पड़े लेके समाज को क्यों दुखी थे बाबा साब उस दुख का कारण जानेंगे और दुख के कारण के साथ ह बैनर लगवाई जो धम सेवक संग है उसका आज एक राष्ट्य अधिवेशन हो रहा है तो आखिर इस संदेश क्या देना जा रहे हैं जो प्रतम तोर पर जो जथा है उसके जो अग्र वहाग के रूप में माननी एडवोकेट करतार भारती जी है वो बाबल साब के जहां 18 मार याद किया जाता है और कहां कमुया रहे गहीं वरत साब क्या करना चाहते ठेव बरको जो कम्हückeनल एवार्ट के चरते वा वन लोगों को नहीं कर पाए थे उनके संदेशों के लिए बाबा साव यहां जो कहना चाहते थे उस बात को राश्टी बहुत मसवा मानने नीलम बोजी के चैनल एन भी नीज के माध्यम से राश्टी बहुत मसवा पूरे देश में पहुचाना चाहते हैं जिस तरह से विष धम शांती यात्रा उसका भी इसको नाम दिया गया है तो आज क्या लगता है कि जिस तरह से भारत का जो सिनेरियो बना हुआ है क्यों कि कहीं ना कहीं एक सांपर्दाइक तकाथ बहुत बड़े स्तर पर महत्तव दिया जा रहा बढ़ावा दिया तो इसको रोख लेके लिए जो धम के बादिन से शांती को आगे बढ़ा सकते हैं धम में ही नेतिकता ही आच्रन है आच्रन ही हमारी पवित्रता है जब पवित्रता के साथ समाज मानब मानब के बीचे असमान तको खत्म करके आगे बढ़ेगा यही धम मारग है और यही संदिश देती हुए हमारे जिसे उड़िसा की जांकी है उड़िसा का डेली केर से हमारा चल रहा है उसकी नो जबान है इसमें हमारे बैष्ट बंगाल के साथी भी हुए हमारे साथी बावा साथ के सामाज में भाईचारे साथ एक तापर करना चाहते हैं, ए क्छे क्छा रहता है और लुक्त्व पूरी ब्दम की बात करूँ जिस साल के साल के तीन सो पैसर दिन गुजड़डाते हैं लेकिन एक दिन आता है जब बाबा साथ की जैनति आती है या महाकाणिकत था गत्र बुद्ध की जैनती आते जिसको हम बुद्ध पुणिमा के नाम से जानते उस दिन मंच्यों के मादों से बड़े-बड़े कारे कर माईजुत कर लेते लेकिन जो काम धरातल पर होना चाहिए वो नहीं होता है तो उन संगठनों में खासकर जो राश् रखते हैं यह उद्देश हमारा 2007 से आज तक चला रहा है हम धम को आंग रखते हैं इसमें हमारा कोई नाम नहीं होता है जितना धम में भारत में बढ़ेगा मानफ्ता के बीच बढ़ेगा उतनी ही मानफ्ता इस्तापित होगी और ताकतबर की रूप में उबरेगी अधिकत बहुत मसबा धमके संदेशों को आंग रखकर समाज में उनके मुक्त देशों को पहलाना चाहती है जो बाबा साब अपने जीवन के अंतिम दो बिंदू बताना चाहती थे 3-3 माई 1936 को महार परिशत में जो बाबा साब ने भासन दिया था मुक्ती कौन पते को अधिकतर संस्ता अधिकतर कारी करता अधिकतर समाज और बरत्मान पिली भूल चुकी है और मुक्ति कौन पते के मार के अनुसार जो उन्होंने जो 1956 का मार दिया तो चबदा वर्टुमबर को उसके अनुसार राश्टी बहुत दमा सबाग काम करना चाहती है धन्यवाद और साथ्यों मैं आपको अवगत करा दूँ जितना भी हमने ये जथ्था आपको दिखाया अब इसके अंतिम बड़ाओं में जिस तरह से आप देख रहें कि बहुत ही सुन्दर जो धम रथ है वो सजा हुआ है जिसमें कि प्रम पूजे बाबा साब जिस तरह से महा कारुणी क लगातर आगला कि जो क्रांतिकारी लोग है जो योत्ता लोग है वो लगातर इस ओर लूख को आगे बढ़ाने के लिए लग रहें और जिस तरह साब देख सक रहें कि तमाम जो विधायक है या सामाजी कारेकरता के तहजु लोग अपने अपने सवठनों के माध्यमें से काम कर रहे हैं वो भी इस धम कारवा में अपनी सक्रिय भूमी का निवार है तो अज कहीं ने कहीं हम देख रहें कि लोग राजनिती से ऊपर उठकर भी इस धम कारवा को इकती देने के लिए लगे हुए है नमस्कार